नमस्कार, आज एक आसन के बारे में चर्चा करते हैं। बहुत अच्छा आसन है और उसका उपयोग किया जा सकता है, लेकिन ध्यान रखें कि किसी भी आसन को, प्राणायाम को उपयोग करने से पहले अपनी व्याधि के ऊपर नज़र करें और वो व्याधि ना हो तो ही वो करें। तो इसकी मैं कुछ प्रिकॉशंस बता दूंगा, लेकिन फिर भी कुछ गंभीर बीमारियां होती है जिनका हमें भी पता नहीं होता, तो वो अगर हो तो फिर एक बार डॉक्टर से राय लेकर ही आप करें। बस मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ कि जो प्राणायाम, जो आसन है वो क्या लाभ दे सकता है और किस लेवल तक का होता है, जिससे आप भी किसी को अगर बताएं तो आप ये बात बता सकते हैं। आज हमारा विषय रहेगा मंडूकासन। मंडूकासन इतना शानदार आसन है, आपने इसके बारे में सुना ज़रूर होगा। ये भी सुना है कि पेंक्रियाज के लिए बढ़िया रहता है, शुगर में बहुत बढ़िया रहता है, वो तो है ही। इसके साथ हमारा जो अनुभव है वो मैं आपको शेयर करना चाहता हूँ। मंडूकासन करने से हमारी आंतों की वायु जो है वो प्रसारित होती है। जिनका पेट बहुत टाइट रहता है वो मंडूकासन अगर करे तो उनका पेट नरम हो जाएगा। ये पहला अनुभव भी है और ये तो शास्त्रोक्त कुछ बातें हमें पता भी हैं, आसनों में इसकी चर्चा भी की हुई है। दूसरा जो मैं एक लाभ बताना चाह रहा हूँ वो है महिलाओं से संबंधित हार्मोनल प्रॉब्लम और अनियमित साइकिल की। जिनको अनियमित साइकिल है, आजकल बहनों को बहुत बड़ी समस्या है, 16 साल के बाद में जब एज हो जाती है तो उस समय उनको एक समस्या रहती है साइकिल की समस्या में। जिनको अनियमित हो, 2 महीने 3 महीने तक साइकिल जो है वो नहीं शुरू हो पाता, उसके लिए सबसे बढ़िया आसन है मंडूकासन। एक इसके बाद में उष्ट्रासन होता है। ये दो आसन अगर किए जाएं तो बहुत लाभकारी। आज हम चर्चा मंडूकासन के बारे में करेंगे। मंडूकासन करना कैसे है और इसको कब कब करना चाहिए, मैं पहले प्रिकॉशंस बता देता हूँ। जिनको ऑपरेशन हुआ हो, पेट के हैवी ऑपरेशन, किसी भी प्रकार का ऑपरेशन हो वो नहीं करें। आंतों में अल्सर या कोई भी कटाव हो वो ना करें। जिनको प्रोस्टेट की प्रॉब्लम हो गई हो वो ना करें। और जो माताएं बहनें जो साइकिल के टाइम में 5-6 दिन इसको ना करें, ये ध्यान रखना। हार्ट पेशेंट को भी आगे नहीं झुकना चाहिए, तो हार्ट पेशेंट को भी। और इसका जो लाभ है वो आ, माताओं बहनों के लिए ज़्यादा है, मैं इसीलिए इसको बार बार आपको बताने का प्रयास कर रहा हूँ। जिनको जो साइकिल में प्रॉब्लम है तो वो रेगुलर इस आसन को 5 बार ज़रूर किया करें और इसके बाद में उष्ट्रासन ज़रूर किया करें। ये हमारा बहुत 3-4 सालों का अनुभव है, इस अनुभव में बहुत हमें लाभ मिला है। और जिनको ब्लीडिंग्स में बहुत प्रॉब्लम रहती है उनके लिए भी मंडूकासन ठीक रहेगा। अब करना कैसे है वो हम ध्यान करें। अंगूठे को अंगुलियों के मध्य लेना है, नाभि के दोनों ओर एक एक इंच जगह छोड़ दीजिए, यहाँ पर ऐसे, यहाँ पर लगाइए। लंबा श्वास भरिए, लंबा श्वास छोड़िए।
नाभि को अंदर की ओर खींचिए और आगे की ओर झुक जाइए ऐसे। गर्दन सामने की ओर, ऊपर की ओर रहेगी। मंडूक आसन, मंडूक यानी मेंढक, तो मेंढक की तरह यह आसन है ऐसे। अब यहां पर जो व्यक्ति ज्यादा देर रुक नहीं पाए वो तो सीधा उठ सकते हैं, लेकिन जो रुकते हैं उनको हल्का हल्का श्वास लेते रहना चाहिए। श्वास भरते हुए अप। ये दो तरीके से किया जा सकता है। एक तो आप श्वास भरते हुए फिर श्वास छोड़ दीजिए, छोड़ते हुए नीचे जाना है, नीचे आधा मिनट रुकना है और श्वास भरते हुए अप, पुनः श्वास छोड़ते हुए डाउन, श्वास भरते हुए अप। ये तो एक प्रक्रिया हुई शुरुआती तौर पर, पाँच छः दिन आपको हो जाए, प्रैक्टिस हो जाए, तो फिर क्या करना, श्वास छोड़ते हुए डाउन, नीचे गए, पूर्ण स्थिति आ गई, तो वहां पर हल्का हल्का श्वास ले सकते हैं, छोड़ सकते हैं, डेढ़ से दो मिनट स्टे कीजिए, फिर श्वास भरते हुए वापस। ये दो तरीके हैं, ये इसमें हमेशा कंफ्यूज रहते हैं सभी कि कैसे करें, श्वास छोड़ते हुए जाएं या नीचे श्वास लें या नहीं लें। जो रेगुलर पांच बार कर रहे हैं, शुरुआती लोग जो हैं, जो जिनको कभी किया नहीं, पहली बार कर रहे हैं, अब इसको करने से क्या होगा, पहले दिन दो दिन जो है जिनका पेट टाइट रहता है उनके पेट में वायु प्रसारित होती रहेगी, ऐसे लगेगा जैसे पेट में बुलबुले चल रहे हैं। ये दो दिन पहले दो दिन रहेगा, फिर उसके बाद में धीरे धीरे पेट साफ हो जाएगा, तो आपका ये मंडूकासन बहुत अच्छा हो जाएगा। जिनको पेट टाइट रहता है वो इतना ही झुक पाएंगे, एक बार पहले दिन इतना ही झुक पाएंगे, इससे आगे नहीं झुक जाते, पेट पेट बीच में आ जाता है। कईयों का धीरे धीरे ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर आगे तक होते जाते हैं, तो उनका पेट जो है नरम हो जाता है। अब साइड से मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे करना है। अंगूठे को ऐसे लेना है, नाभि के दोनों ओर लेना, लंबा श्वास भरना, लंबा श्वास छोड़ना, पेट को अंदर उड्डियान बंद लगाना और श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर झुकना। अब मैं आपको एक मिनट वाला बता रहा हूं। यहां पर अब हल्का हल्का श्वास ले सकते हैं, छोड़ सकते हैं, हल्का हल्का। जिनको हैवी कमर दर्द, कमर दर्द बहुत ज़्यादा हो, स्लिप डिस्क की प्रॉब्लम, मतलब स्लिप डिस्क हो, उनको नहीं करना चाहिए, ये ध्यान रखना। और सर्वाइकल के पेशेंट कर सकते हैं, लेकिन गर्दन को ऐसे नहीं झुकाएं, ऐसे गर्दन को उठा के ही रखें। मंडूक यानी मेंढक की तरह ऐसे गर्दन को ऊपर रखना है और श्वास भरते हुए अप। ये हमारी एक प्रक्रिया हुई। ऐसी पांच प्रक्रियाएं कर सकते हैं, पांच बार आसन कर सकते हैं। इसका लाभ पेट पर मिलेगा ही मिलेगा। माताओं बहनों को तो उनके पेट संबंधी समस्याओं में, हार्मोनल प्रॉब्लम में, और जो पुरुषों को पेट की वायु में, पेट टाइट रहता है उनका नरम हो जाएगा, बहुत अच्छा फील होगा। एक बार और कर लीजिए। श्वास भरते हुए अप, रिलैक्स। ये आगे झुकने का आसन है। हालांकि आज हमारा उष्ट्रासन का समय नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको ये ज़रूर बता दूं कि इस आगे झुकने के आसन के साथ एक पीछे झुकने का आसन ज़रूर करना चाहिए। और क्योंकि ये माताओं बहनों की समस्या के लिए मैंने बताया है, तो इसके साथ वही एक आसन बताऊंगा जो माताओं बहनों को और ज़्यादा लाभ करेगी। क्या? उष्ट्रासन। अब इसमें उष्ट्रासन जो है पूर्ण पहली बार में नहीं हो पाएगा, तो मैं ये बता दूं कि इसको अर्ध उष्ट्रासन कर लीजिए आप। क्या करना है, कमर के ऊपर हाथ ऐसे, श्वास भरते हुए शरीर को पीछे की ओर झुकाना, ऐसे हल्का सा, कोई ज़्यादा ज़बरदस्ती नहीं करना, जोर नहीं लगाना, बहुत आराम से पीछे की ओर झुकना है। श्वास छोड़ते हुए रिलैक्स। फिर बैठ गए, फिर दो दो बार और कर लिया, तीन बार हो जाए तो आगे से आगे झुकने के जितने भी प्रयास हैं उसमें पीछे झुकने के प्रयास हो जाएंगे, तो हमारा शरीर बैलेंस में हो जाएगा। शरीर को हमेशा बैलेंस करना, गर्म के बाद ठंडा तासीर करना, आगे झुकने के बाद पीछे झुकना, दाहिने झुकने के बाद बाएं झुकना, ये ज़रूर करना है। ये नहीं करेंगे तो नुकसान होगा, फिर आप कहेंगे कि हमें योग से ये फ़ायदा नहीं मिल पाया। तो ये थोड़ा ध्यान रखें और क्रियाओं को अच्छी तरह सीख लें, फिर उसके बाद में करिए, सिखाइए, आगे भी आप बढ़ाइए, बहुत बढ़िया रहेगा। तो ये हमारा मंडूकासन हमने किया और उसके साथ अर्ध उष्ट्रासन मैंने आपको बता दिया है। एक बार और कर लीजिए। घुटने के ऊपर खड़े होना है, कमर के ऊपर हाथ लगाना है, पीछे झुकना है, श्वास छोड़ते हुए रिलैक्स और बैठ जाना है। ये हमारा मंडूकासन। तो आज आपको मंडूकासन बताया है और साथ में अर्ध उष्ट्रासन बताया है, वो तो उसका काउंटर पोज है, लेकिन मूल रूप से आज हमने मंडूकासन की बात की है। इसका लाभ मैंने आपको बता ही दिया, क्या क्या लाभ है।
बस इतना ध्यान रखना, मा, माताओं बहनों को साइकिल के टाइम में कभी नहीं करना। बाकी 25 दिन आप करिए, उससे आप देखिएगा साइकिल भी कंट्रोल हो जाएगा। और बहुत कोशिश, अगर माताएं जो बहनें हैं ना, वो तो आप 16-17 साल में आप करना शुरू कर दीजिए, आप देखिएगा इसका लाभ मिलेगा। लेकिन बहुत ज़्यादा गंभीर बीमारियां हैं जो मैंने आपको बताई है पहले, वो बीमारियों वाले लोग नहीं करें, एक बार डॉक्टर से राय लेके करें, ये ज़रूर ध्यान रखना। अब इसको करने का तरीका एक बार थोड़ा सा मैं आपको फिर बता दूँ। वज्रासन में बैठना है, ये ज़रूरी है। अच्छा, जो वज्रासन में नहीं बैठ पाए, जो सुखासन में बैठ पाते हैं, बहुत भारी शरीर हो गया, नहीं बैठ पा रहे हैं, तो वो सुखासन में बैठ जाए। सुखा सुखासन में भी बैठ के ऐसे शुरुआती तो कम से कम थोड़ा बहुत तो फ़ायदा मिल ही जाएगा। फिर उसके बाद में धीरे धीरे वज्रासन की प्रैक्टिस करें और फिर उसके बाद में कर लीजिए ऐसे। ये ये अंगूठा ऐसे रहेगा, अंगुलियाँ ऐसे रहेगी, अंगुलियाँ उसके ऊपर, अंगूठे की साइड वाला हिस्सा, ये हिस्सा, ये पेट पर लगाना है ऐसे। नाभि के एक एक इंच साइड में लंबा श्वास भरेंगे, लंबा श्वास छोड़ेंगे, आगे झुक जाएंगे ऐसे। अब जिनको वज्रासन में नहीं हो पा रहा तो वो इसको भी कर ले। शुरुआती तौर पर अगर आप इसको करेंगे तो धीरे धीरे आपको प्रैक्टिस में आ जाएगा, पेट आपका नरम होना शुरू हो जाएगा और आपका मंडूकासन में फिर जो है लाभ आपको मिलना शुरू हो जाएगा। और फिर उसके बाद में जब वज्रासन में आ जाएंगे तो फिर तो पूर्ण लाभ जो है मंडूकासन का मिलना ही है। इसमें वही मैंने आपको बताया, श्वास पहले भरिए, फिर श्वास को पूरा छोड़िए, फिर नाभि को अंदर खींचते हुए उड्डियान बंद लगाइए और फिर उसके बाद में आगे झुक जाइए। आगे जब आप झुक गए हैं तो फिर उसके बाद में यहाँ रुकिए। जो आधा मिनट बिना श्वास लिए छोड़े रुक सकते हैं रुक जाइए और श्वास भरते हुए ऊपर आ जाइए। ये एक प्रक्रिया। दूसरी प्रक्रिया, जो रुकना चाहते हैं, जो स्टे करना चाहते हैं, कहते हैं स्थिर सुखम आसनम, आसनों को स्थिरता से सुखपूर्वक करे उसका लाभ मिलता है। तो हमें आगे झुककर रुकने की प्रैक्टिस करना, वो प्रयास पंद्रह दिन बाद में करना। पहले आप पहले दिन तीन बार करें, अगले दिन चार बार करें, फिर पांच बार करें, फिर पाँच पाँच बार करें, और पंद्रह दिन बाद में आप जो है कोशिश करना अपने शरीर को स्वस्थ बनाते हुए और रुकना है, स्टे करना है। एक से दो मिनट आप रुकने की कोशिश करें, नीचे हल्का हल्का श्वास लेते रहें और श्वास भर के ऊपर आना। ये मंडूकासन का मैंने एक आपको पूरा सिनेरियो बताया है। मंडूकासन बहुत लाभकारी आसन है, लेकिन व्याधियाँ हो, बीमारियाँ हो तो फिर इसको करना मनाही है। ऑपरेशन करने के बाद मनाही है और बहुत बड़ा ऑपरेशन अगर हुआ हो तो उनको नहीं करना चाहिए, ये ध्यान रखना है। पेट संबंधी व्याधियों में इसमें लाभ नहीं है। और जो जिनको हार्ट की बीमारी है, हार्ट की प्रॉब्लम है, उनके क्या होगा, पेट दबेगा तो हार्ट के ऊपर प्रेशर आएगा, तो ध्यान रखना कि उनको तो करना ही नहीं, हार्ट की बड़ी बीमारी है उनको तो करना ही नहीं है। और जिनको हल्का कोई हार्ट की हल्की फुल्की जैसे बीपी हल्की समस्या है तो बस हल्का सा झुकना, ज़्यादा भी नहीं, प्रेशर नहीं करना। देखो किसी भी आसन का लाभ लेना है तो उसको प्रेशर करके नहीं लेना, उसकी कोशिश करके लेना। जितना आप कर सकते हैं, जितना कर सकते हैं उतना ही करिए। ज़बरदस्ती करेंगे 25 साल 20 साल तक तो युवा ज़बरदस्ती कर सकता है, लेकिन 30 25 30 35 के बाद शरीर जो होता है वो वायु कारक होना शुरू हो जाता है। उसको ज़बरदस्ती नहीं करना, उसको कोशिश से करना, और धीरे धीरे कोशिशें होती जाएंगी, सफलता मिलती जाएगी, आप स्वस्थ होते जाएंगे, ऐसा प्रयास होता जाएगा। तो हमारा भी यही एक प्रयास है और हमारा बहुत बड़ा एक प्रयास और भी है कि हम लोग आप लोगों के लिए एक हॉस्पिटल करें, उसमें योग की निःशुल्क सेवाएं रखें, आप लोगों को योग का लाभ मिले, हमारा भी जीवन सफल हो, आपका भी जीवन सफल हो, ऐसा कोई प्रयास हमारा रहेगा। और कई सालों से हमारा ये सपना है, आप सभी लोगों का सहयोग इसी प्रकार मिलता रहा तो हो सकता है वो सपना जल्द ही पूरा हो और आप जो लोग देख रहे हैं वो हमारे साथ हमारे सानिध्य में बैठकर योग करें, ऐसी मैं अपेक्षा कामना करता हूं। तो अब आपसे जुड़े रहने के लिए हम लगातार आते रहेंगे। आप मेरे साथी घनश्याम के साथ मुझे Dr.Manoj Yogacharya को दीजिए इजाज़त। त्रिनेत्र टीवी के लिए नमस्कार।